इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले Indian Oil Corporation लिमिटेड के बारे में, जिसको हम इन शॉर्ट में IOC के नाम से भी जानते हैं। कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पब्लिश कर दिए हैं, तो चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स कैसे रहे। तो सारी अर्निंग करोड़ में क्वार्टर थ्री का डेटा क्वार्टर टू की अर्निंग से देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल इनकम की अगर हम लोग बात करें तो दिसंबर 2022 में जो कंपनी की इनकम थी वो two lakh thirty three thousand crore के अप्रॉक्स थी, वो इस बार two lakh twenty eight thousand crore पे आ गई क्वार्टरली टू लाख से बढ़ के two lakh twenty eight thousand पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है, बट ईयरली बेसिस पे थोड़ी बहुत इनकम इस बार कम देखने को मिल रही है। बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, जो कि होते हैं कंपनी के टोटल खर्चे, तो ईयरली इनकम कम रही तो एक्सपेंसेस भी two lakh thirty three thousand से कम हो गए two lakh sixteen thousand crore पे आ गए, और क्वार्टरली इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी one lakh eighty seven thousand crore से बढ़ के टू लैख सिक्सटीन पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर खर्चे कंपनी के बढ़े और ईयरली बेसिस पे एक्सपेंसेस हमें इस बार कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में 890 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 9200 करोड़ पे आ गए, और क्वार्टरली थर्टीन हंड्रेड थर्टीन थाउजेंड करोड़ के प्रॉफिट थे क्वार्टर टू में, जो इस बार 9200 करोड़ पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो प्रॉफिट कम रहे, बट ईयरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो काफ़ी मैसिव ग्रोथ इस बार हमें देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में, ईयरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी पॉइंट फाइव सिक्स से सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स पे आ गया, और क्वार्टरली प्रॉफिट कम रहे तो ईपीएस भी नाइन पॉइंट फाइव थ्री से सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़ते हैं या कम होते हैं, सेम रिफ्लेक्शन हमें ईपीएस में देखने को मिलता है। तो ओवरऑल ईयरली परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार हमें देखने को मिल रही है कंपनी की, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखेंगे तो कंपनी के प्रॉफिट में इस बार गिरावट है। तो आपके पास Indian Oil Corporation के कितने शेयर है कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। फिलहाल दोस्तों हमें डिविडेंड की कोई भी अनाउंसमेंट नहीं देखने को मिली। आज के दिन सिर्फ ये तीन पॉइंटर्स कवर किए गए जो कि हमने कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।